अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण कार्य जारी है। ऐसे में अयोध्या राम मंदिर के कोषाध्यक्ष महाराज गोविंद देवगिरी आज वडोदरा शहर की मुलाकात पर थे। उस दौरान उन्होंने brg news के साथ खास बातचीत कर अयोध्या में बनने वाले राम मंदिर का निर्माण कब तक खत्म होगा और साथ ही अयोध्या में बनने वाले राम मंदिर में कौन-कौन सी अलग चीज़ों का इस्तेमाल हो रहा है जैसी कई चीज़ों पर जानकारी दी। तो आइए सुनते हैं क्या कहना है महाराज गोविंद देवगिरी का इस मामले में।
आ चुकी है, इसलिए आप लोगों को पता होगा। लेकिन एक बात मैं बतलाना चाहता हूँ कि इतने सारे संघर्ष के 500 वर्षों में भी भगवान श्री रामलला के समीप का एक कूप है जिसका नाम सीता कूप है, और वहाँ पर जो जल है उस कुएं का जल आज भी अनेक रोगों को दूर करता है। लोग उस समय से लेकर के आज तक उस जल को अत्यंत पवित्र मान करके ग्रहण करते हैं। इतनी सिक्योरिटी होने पर भी लोग बाहर खड़े होते हैं और सिक्योरिटी के लोग ला करके वह जल लोगों को पहुंचाते हैं, लेकिन लोगों की उस जल के ऊपर भी श्रद्धा है। तो इस प्रकार भगवान श्री राम का वह संपूर्ण मंदिर का परिसर दिव्यता से भरा हुआ है। उसकी दिव्यता लुप्त नहीं हुई है, लेकिन उस दिव्यता के साथ भव्यता निर्माण करना आवश्यक था। वो काम इस समाज के पुरुषार्थ ने और भगवान की कृपा ने अब साकार कर दिया है। मेरा छोटा सा नाम स्वामी गोविंद देव गिरी है। मेरी मूल दीक्षा कांची पीठ के पूज्य शंकराचार्य जी महाराज से हुई और संन्यास दीक्षा भारत माता मंदिर हरिद्वार के संस्थापक ब्रह्मलीन पूज्य स्वामी महाराज श्री सत्यमित्रानंद गिरी जी महाराज से हुई। मैं स्वयं मूल में संन्यास दीक्षा से पूर्व भी गीता का और वेदों का प्रचार कार्य करता रहा हूँ और मेरे दोनों गुरुदेव इस कामों से अत्यंत प्रसन्न थे और इस सेवा में लगने के पश्चात नया दायित्व तो मेरे ऊपर जो आ गया वह भगवान श्री राम के मंदिर में न्यासी के रूप में और उसमें भी कोषाध्यक्ष के रूप में सेवा करने के लिए प्रभु का आदेश मुझे हुआ। यह मैं मेरे दोनों गुरुओं की कृपा का ही परिणाम मानता हूँ, क्योंकि उन दोनों ने इस राम मंदिर के लिए बहुत प्रयास किया था, संघर्ष किया था, पुरुषार्थ किया था और उनकी कृपा छाया से ही यह सेवा मुझ तक चली आई है और अब वह मैं निभा रहा। अयोध्या जी में भगवान रामलला का उनकी जन्मभूमि के ऊपर जो मंदिर बन रहा है उसका काम अब निर्बाध गति से चल रहा है और हम विश्वास के साथ ये कहना चाहते हैं कि 2024 की फरवरी में ही भगवान श्री रामलला अपने नूतन मंदिर के गर्भागार में सम्मानपूर्वक और धार्मिक विधि विधान के साथ विराजमान हो जाएंगे। मैं ये बोल रहा हूँ, इसका अर्थ आप ये मत करना कि मंदिर का काम पूरा हो जाएगा। गर्भगृह और जितना हो सके प्रथम तले का काम पूरा निश्चित रूप से हो जाएगा। लोगों के दर्शन की जो व्यवस्था है, जिसका हमें बहुत चिंतन करना पड़ रहा है और जिसको हम सबसे बढ़िया बनाना चाहते हैं, वो भी पूरी हो जाएगी, क्योंकि भगवान श्री राम जी वहाँ पर पधारने के बाद में लोगों में दर्शन की उत्सुकता भी रहेगी और उसकी व्यवस्था पहले होना आवश्यक भी रहेगा, तो वो काम भी पूरा हो जाएगा। भगवान श्री राम के वहाँ पर विराजमान होने के पश्चात भी मंदिर का काम चलता रहेगा। आसे तो हिमाचल पूरे भारतवर्ष में और भारत के बाहर रहने वालों भी असंख्य लोगों में अयोध्या जी के मंदिर के लिए उत्सुकता देखने में आती है। भगवान श्री राम के प्रति अगाध भक्तिभाव इन सब के अंतःकरण में हम लोगों को दिखता है और सब लोग इस बात को लेकर के गदगद है कि हमारी अनेक पीढ़ियां जिस बात को देखने के लिए तरसती रह गई, वो हमें अपनी आंखों से देखने मिलने वाला है। तो इसलिए मैं इन सब लोगों से यही कहूँगा कि ये अब तक जो पीढ़ियाँ हुई और जिन्होंने संघर्ष किया, जिन्होंने अपने जीवन में बहुत कुछ सहा और इसके लिए दान भी दिया और इसके लिए जप तप साधन भी किए, उन सबके पुण्य के परिपाक रूप और तपस्या के परिपाक रूप अब एक अवसर नज़दीक आ गया है कि हम लोग भगवान श्री राम को जो पांच शतकों तक, पाँच सौ वर्षों तक लगभग बंदी गृह में रहे और अपने वैभव के अनुसार स्थान नहीं प्राप्त कर सके थे और स्वतंत्रता के पश्चात भी जिनको एक तंबू में इतने दिन सत्तर साल काटने पड़े थे, वे प्रभु अब निश्चित रूप से अपने वैभव के साथ अपने गर्भगृह में विराजमान होंगे। रामलला अब हम लोगों को जल्दी ही मूल स्थान में विराजमान होकर के दर्शन देंगे। इसलिए धीरज रखें और प्रतीक्षा भी करें। हम लोग ये भी जानते हैं कि अनेक लोग वहाँ पर आकर के अपनी अपनी ओर से कुछ सेवा भी करना चाहते हैं, इन सब का स्वागत भी रहेगा।
आपको वहाँ पर आकर के अपने स्वयं के शरीर से कुछ सेवा करनी होगी, उनको भी अवसर दिया जाएगा, लेकिन वो समय अभी आना है, हम लोग उसके लिए योजना बना रहे हैं।
अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ आसान। brg news आपके मोबाइल स्क्रीन पर। आज ही brg news की mobile app Google Play Store और ऐप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुड़े रहें।